देखिए इस वीडियो में हम MongoDB के अंदर transactions के बारे में पढ़ेंगे। लिखा है भाई transaction is a set of operations that are executed as a single atomic unit. Transaction मतलब वो सेट ऑफ ऑपरेशंस जो कि अगर होंगे तो साथ में होंगे, अगर उनमें से कोई एक भी कैंसिल हो जाता है तो सारे के सारे कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, फिर से एक बार मान लीजिए मेरे पास तीन ऑपरेशंस हैं, तो मैं उन तीन ऑपरेशंस को एक ट्रांजैक्शन तब कहूंगा जब वो अगर हो रहे हैं तो एक साथ हो रहे हैं। ठीक है, अगर उनमें से एक भी कोई कैंसिल हो जाता है सारे कैंसिल हो जाते हैं। मान लीजिए दो बंदे हैं, ए है और बी है। ठीक है, ए के बैंक अकाउंट में अभी पांच सौ रुपए पड़े हुए हैं। ठीक है, बी के अकाउंट में कितने हैं, एक भी रुपया नहीं है बी के अकाउंट। ठीक है, बहुत सही बात। अब देखिए करना क्या है, करना ये है कि ए को सौ रुपए भेजने हैं बी को। ठीक है, ए को सौ रुपए भेजने हैं बी को, तो कैसे भेजेगा? सबसे पहली चीज जो होगी वो होगी ए के खाते में से सौ रुपए कट जाएंगे। ठीक है, दूसरी चीज क्या होगी, दूसरी चीज होगी कि बी के खाते में सौ रुपए ऐड हो जाएंगे, यानी कि दो ऑपरेशन हो रहे हैं। ठीक है भाई, तो ऑपरेशन वन जो है वो क्या है कि भाई ए में से सौ माइनस कर दीजिए। ऑपरेशन टू क्या है, ऑपरेशन टू है कि बी में सौ ऐड कर दीजिए। ठीक है, तो दो ऑपरेशन हुए हैं। अच्छा, ये पहला ऑपरेशन हो रहा है, ये दूसरा ऑपरेशन हो रहा है। अब मान लीजिए मान लीजिए क्या होता है, जैसे ही ऑपरेशन वन होता है, यानी कि ए के अकाउंट में चार सौ रुपए हो गए थे, ठीक है, आपका डेटाबेस सर्वर बंद पड़ जाता है। ठीक है, बंद हो गया भाई, खत्म। ठीक है, जैसे ही बंद हुआ ए में से तो कट गए। ठीक है, फिर आपने डेटाबेस सर्वर चला दिया भाई, ठीक है, पेट्रोल डाल दिया उसमें, चल गया। अब जैसे ही वो चला, कोई ट्रैक ही नहीं है ओपी टू का, ए के बैंक से सौ रुपए कट गए और बी ऐसी रह गया, उसके पास पैसे आए ही नहीं। तो ये क्या है, ये ट्रांजैक्शन है। ये ट्रांजैक्शन नहीं है, ये ट्रांजैक्शन होना चाहिए था। ट्रांजैक्शन क्या होता है, ट्रांजैक्शन वो है कि भाई अगर सारे ऑपरेशन हो रहे हैं तो एक साथ हो, अगर बीच में कुछ फट जाता है तो सारे के सारे कैंसिल हो जाएं, रिवर्ट हो जाएं। ठीक है, तो ट्रांजैक्शन क्या होता है कि अगर मान लीजिए मैंने कहा कि बीच में आपका डेटाबेस सर्वर बंद हो गया, तो ये क्या हो जाता, ये रोल बैक हो जाता। ठीक है, ये रोल बैक हो जाता। सही बात है कि अगर होने हैं तो O P one O P two एक साथ होंगे। ठीक है, नहीं होगा तो कोई सा भी नहीं होगा। ये है ट्रांजैक्शन की परिभाषा। लिखा हुआ भाई transactions provide data consistency by ensuring that either all the operations within the transaction are committed, ठीक है, और नन ऑफ देम are. ठीक है, बता, ठीक है, कंसिस्टेंसी मिल रही है भाई। ठीक है, एक एक खाते में से कट गए हैं तो बी के खाते में आए। ठीक है ना। Transactions are designed to provide ACID properties. अब ये एसिड क्या है, ठीक है, सबको पता है, हमें पता है कि बहुत महाशय हैं आप, सबको पता है ACID Properties क्या है, लेकिन फिर भी एक छोटा सा ओवरव्यू दे रहा हूं। पहला है एटोमिसिटी। अच्छा, बहुत बड़ी कथा लिखी हुई है, पढ़ते हैं। Atomicity guarantees that a transaction is treated as a single individual unit of work. ठीक है, दो ऑपरेशन हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो क्या है, एक single individual unit of work, single operation की तरह मानेंगे इसको, ठीक है ना। अच्छा, एंड कमिटेड और नन ऑफ देम are. ठीक है, if any of the transaction fails, all changes made by the transaction are rolled back, leaving the data in its original state. अभी जो मैंने आपको कथा दिखाई, क्या बोलते हैं इसको? एटोमिसिटी बोलते हैं। ठीक है, जो मैं आपको व्हाइट बोर्ड में बताया था वो क्या है? एटोमिसिटी। फिर है कंसिस्टेंसी। मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, फिर से एक बार याद दिला दूं आपको, ये सब क्यों पढ़ा रहे हैं? क्योंकि ट्रांजैक्शन में ACID Properties होती हैं और हम transactions पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, एटोमिसिटी हो गई है, कंसिस्टेंसी पढ़ते हैं। अच्छा, फिर से कथा लिखी हुई है, लिखा हुआ है consistency ensures that a transaction brings the database from one valid state to another. It enforces any integrity constraints defined on the data, such as referential integrity or uniqueness constraints. बताऊंगा मतलब क्या है इसका। अब देखिए इसका मतलब देखते हैं। इसका मतलब है कि ट्रांजैक्शन के बाद भी, ट्रांजैक्शन से पहले भी वैलिड स्टेट होनी चाहिए। अच्छा, अब वैलिड स्टेट का मतलब क्या है? बोल रहा है जो कंस्ट्रेंट्स थे ना, वो कंस्ट्रेंट्स लगे रहने चाहिए, यानी कि ओबे करना चाहिए कंस्ट्रेंट्स को। जैसे कि आपने कुछ फील्ड है उसको क्या रखा है भाई, यूनिक होनी चाहिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उससे वो कंस्ट्रेंट टूट जाए, यूनिकनेस टूट जाए उस फील्ड की। आपने एक फील्ड बना रखी है आईडी, ठीक है, या फिर रोल नंबर। आप एक ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, उस ट्रांजैक्शन के बाद उस ट्रांजैक्शन के बाद रोल नंबर डुप्लीकेट आ रहे हैं, अच्छा तो क्या होगा, तो रोल बैक हो जाएगा, वही लिखा हुआ है। अच्छा, यूनिकनेस कंस्ट्रेंट्स। रेफरेंशियल इंटीग्रिटी का मतलब क्या? रेफरेंशियल इंटीग्रिटी का मतलब है कि मान लीजिए आपका एक कलेक्शन है, ठीक है, उसमें कोई डॉक्यूमेंट है, वो रेफर कर रहा है किसी और डॉक्यूमेंट को इन अनदर कलेक्शन, तो रेफर करने से पहले वो पता होना चाहिए ना कि वो एग्जिस्ट भी करता है। अगर एग्जिस्ट नहीं करता होगा ना तो रोल बैक हो जाएगा, वही लिखा हुआ है, ठीक है। If a transaction violates any constraint, the entire transaction is rolled back, preserving data integrity. ठीक है, कि एक सिंगल यूनिट की तरह होंगे, कंसिस्टेंसी होगी, हाँ भी कोई कंस्ट्रेंट वायलेट नहीं होंगे, अच्छी बात है। फिर आइसोलेशन, अच्छा कहानी लिखी हुई है, isolation ensures that each transaction operates independently of other concurrent transactions. बताऊंगा अभी हिंदी में भी आपको बताऊंगा। It prevents interference between concurrent transactions, preserving data integrity and preventing unintended side effects. बोल रहा है देखेगा, मान लीजिए आपके हजार ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, हजारों के हजार ना वो इंडिपेंडेंटली होंगे, समझ रहे हो बात को, एक दूसरे को इंटरफेयर नहीं करेंगे। Isolation level define different levels of concurrency control, allowing developers to choose the appropriate level of isolation for their use case. फिर से पढ़ते हैं इसको। Isolation ensures that each transaction operates independently of other concurrent transaction. ठीक है भाई, एक कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है वो इंडिपेंडेंटली होगा, उसको मतलब नहीं है कि दूसरा भी हो रहा है, ठीक है। It prevents interference between concurrent transactions, preventing data integrity. Data integrity मतलब कि कितने भी ट्रांजैक्शन होते रहे डेटा हमेशा सही रहेगा, ठीक है। And preventing unintended side effects, वही बात है, ठीक है ठीक है। एटोमिसिटी हमने देख लिया है, कंसिस्टेंसी हमने देख लिया है, आइसोलेशन के लिए एग्जांपल देखिएगा, ये है आप, ठीक है, आपने आज डिसाइड कर लिया है कि आपको दो ट्रांजैक्शन करने हैं, ठीक है। आपके बैंक अकाउंट में पांच सौ रुपए हैं, तो आपने डिसाइड किया आज कि आप दो ट्रांजैक्शन करने वाले हैं। सबसे पहला ट्रांजैक्शन क्या होगा कि आप क्या करेंगे, आपको सौ रुपए भेजने अपने दोस्त को, ठीक है, सौ रुपए भेजने हैं दोस्त को। दूसरा ट्रांजैक्शन क्या करना है आप, दूसरा ट्रांजैक्शन क्या करना है, आपको ए टी एम जाना है और ए टी एम से सौ रुपए निकालने हैं, ठीक है। ए टी एम से दो सौ मान लीजिए, दो सौ रुपए निकालने हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, लेकिन आप आप टेस्ट करना चाहते हैं कुछ। आपने क्या किया, आप पहले ए टी एम में चले गए, ठीक है, और आपने पिन विन डाल दिया और वो निकल रहे हैं पैसे, पैसे निकल रहे हैं। जैसे ही आपने पिन डाला, तुरंत जैसे ही आपने पिन डाल के एंटर किया ए टी एम में, तुरंत आपने सौ रुपए भी भेज दिए दोस्त को। आप देखना चाह रहे हैं कि क्या होता है, आप देखना चाह रहे हैं कि आइसोलेशन होता भी है या नहीं, क्योंकि दो राइट ट्रांजैक्शन मैं सेम सेम डेटा पर कर रहा हूं, तो आप चेक करना चाह रहे हैं। अब देखिए, अगर डेटा आइसोलेशन नहीं होगा, जैसे मान लीजिए आपने दो सौ रुपए निकाले, बेटर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं ये क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है पांच सौ रुपए, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ही आपने ए टी एम से पैसे निकाले और मान और आपने फ्रेंड को भी भेजना शुरू किया, अच्छा, अब आपने दो सौ निकाले थे, उसमें अगर उस वो अपडेट नहीं हुआ होगा तीन सौ, ठीक है, तो पांच सौ रुपए में से पांच सौ रुपए निकल जाएंगे, फ्रेंड के पास ही पांच सौ रुपए पहुंच जाएंगे, आपके पास भी दो सौ रुपए हो जाएंगे, सात सौ रुपए हो गए, ठीक है। फायदा आपका, लेकिन क्या है, गलत है। तो होता क्या है, साइमल्टे एक्चुअल में देखिए, ये हम बोलते हैं कि हाँ भाई साइमल्टेनियस हो रहे हैं, लेकिन अगर हम देखें चेंजेस जो है वो आ तो रहे हैं सेम टाइम पे, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आपने एंटर किया ए टी एम पर पिन डाल के, तो मान लीजिए आपका बैलेंस है, यहाँ पे लिखा हुआ है पांच सौ रुपए, ठीक है, तो ए टी एम वाला ट्रांजैक्शन आज चल रहा है। जब ए टी एम वाला ट्रांजैक्शन चल रहा होगा तो तो यहां पर लग जाएगा लॉक, ठीक है। जब ये वाला ट्रांजैक्शन कमिट हो जाएगा कि हाँ भाई दो सौ रुपए कट गए हैं, अब तीन सौ रुपए बचे हैं, कमिट हो गया है, then only then only आप फ्रेंड को रुपए भेजने वाला ट्रांजैक्शन जो है वो कर पाएंगे, ठीक है। आपने तो कर दिया है, आपने तो कर दिया है, लेकिन वो ट्रांजैक्शन तभी होगा, वो ऑपरेशन तभी होगा जब ए टी एम वाला ट्रांजैक्शन कमिट हो चुका होगा एंड लॉक रिलीज हो गया होगा, ठीक है। तो ये जो लॉक है ये इंश्योर करता है कि सारे transactions आइसोलेटेड रहें। अब मान लीजिए तीसरा ट्रांजैक्शन भी है, ठीक है, आप अपना बैंक बैलेंस भी देखना चाह रहे हैं एक ही टाइम पे, तो देखिए वो रीड ऑपरेशन है। अब रीड ऑपरेशन आप करा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, उसके लिए लॉक की आवश्यकता नहीं है, वो राइट ऑपरेशन नहीं है। और वो भी अब डिपेंड करता है, वो भी आपकी ऐप पर, आपके बैकएंड पर जो आप यूज कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि क्या वो ऐप, क्या उनका बैकएंड सिस्टम अलाउ करता है रीड कराना भी। काफी बार क्या होता है, जो बैंक की वेबसाइट्स होती हैं वो बंद पड़ जाती हैं, क्या वो खुद बंद कर देती हैं ताकि डेटा कंसिस्टेंट रहे। जैसे मान लीजिए कभी कभी क्या है, बैंक की वेबसाइट्स क्या होती हैं, अपडेट होती हैं कि सर्वर अपडेट हो रहे हैं ऐसा, तो वो डाउन टाइम रख लेती हैं, ठीक है। तो वो इसीलिए है कि भाई डेटा कंसिस्टेंट रहे, ठीक है। इतनी गहराइयों में जाने की आवश्यकता नहीं है, ये मैंने पढ़ा है आपको सिस्टम डिजाइन की प्लेलिस्ट में, ठीक है, सारी चीजें पढ़ा रखी है बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। एटोमिसिटी हो गया है, कंसिस्टेंसी हो गया है, आइसोलेशन भी हो गया है। अब देखते हैं durability. Durability guarantees that Once a transaction is committed, its changes are permanently stored and will survive any subsequent system failures. Committed transactions are made durable by writing their changes to disk or other persistent storage. Persistent storage का मतलब क्या है कि हाँ स्टोर रहेंगे, उड़ नहीं जाएंगे थोड़ी देर बाद, ठीक है। This ensures that the data is not lost and can be recovered in the event of crash or failure. कह रहा है भाई अगर ट्रांजैक्शन हो रहा है तो जो ट्रांजैक्शन हुआ है वो कमिट हो जाना चाहिए इन परसिस्टेंट स्टोरेज, ठीक है, जैसे हार्ड डिस्क में चला जाए, ठीक है ना, ठीक है, यानी कि परमानेंटली स्टोर कर दिया जाए, ठीक है, इतनी सी कहानी है। इसके लिए हम बैकअप्स रख सकते हैं, डेटा रेप्लिकेशन कर सकते हैं, ये सब ड्यूरेबिलिटी को अचीव कर सकता है, इन सब से हम ड्यूरेबिलिटी अचीव कर सकते हैं, ठीक है भाई। When it comes to transaction, ACID property हमारी खत्म हो गई। When it comes to transactions, replication is crucial for maintaining the consistency and durability guarantees, अभी मैं जैसे मैंने आपको बताया था, across multiple documents and collect, ठीक है, ठीक है, ACID Properties हमारी समाप्त हो गई हैं, ठीक है। अब फिर से transactions कंटिन्यू करते हैं। When it comes to transactions, replication is crucial for maintaining the consistency and durability guarantees across multiple documents and collections. मैंने आपको बताया था कि अभी कि रेप्लिकेशन जरूरी है किसके लिए, ड्यूरेबिलिटी के लिए। और ड्यूरेबिलिटी किसका पार्ट है, एसिड का। ड्यूरेबिलिटी किसका पार्ट है, एसिड का। अब एसिड क्या है, ACID Properties होती हैं ट्रांजैक्शन की, यानी कि रेप्लिकेशन तो जरूरी है, समझ रहे हैं। अगर रेप्लिकेशन नहीं होगा तो एसिड नहीं बनेगा, एसिड नहीं बनेगा मतलब क्या कि वो ट्रांजैक्शन नहीं होगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि हमें रेप्लिकेशन करना है अपने MongoDB सर्वर का, ठीक है। लास्ट वीडियोस में हमने वो किया था, ठीक है, हमने तीन नोड बनाए थे, सत्ताईस जीरो अट्ठारह उन्नीस बीस पोर्ट पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिएगा, इसीलिए इसीलिए किया था मैंने वो रेप्लिकेशन इंप्लीमेंट। अगर आपने नहीं देखी है वीडियो तो वो देख लीजिएगा, ठीक है भाई। समझ में आ गया हमें कि ACID Properties क्या होती है, हमें ये भी समझ में आ गया कि हर एप्लीकेशन आवश्यक है। अब स्टार्ट कैसे करते हैं कोई ट्रांजैक्शन, देखिएगा लिखा हुआ है, ठीक है, यही कहानी है बस और कुछ नहीं है, ठीक है। ये चार पांच स्टेटमेंट्स हैं, इससे ट्रांजैक्शन हो जाएगा, वीडियो समाप्त हो जाएगी, ठीक है। वीडियो बंद भी कर सकते हैं अगर आपको खुद करना है तो ये सब, ठीक है, ये सब पढ़ लीजिए। लिखा हुआ है भाई D B dot get mongo dot start session, बताएंगे अभी, सेशन डॉट स्टार्ट ट्रांजैक्शन, ठीक है। समझ में आ रहा है कि हाँ भाई इससे क्या है, बताऊंगा जब मैं लिखूंगा ना इनको सब समझ में आएगा, अभी ओवरव्यू दे रहा हूँ कि हाँ भाई एक स्टार्ट कर रहे हैं ट्रांजैक्शन कोई, ठीक है, इससे समझ में आ रहा है, ठीक है। फिर क्या कर रहा हूं मैं, फिर मैं कुछ कुछ अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है भाई, सौ रुपए घटा दिया मैंने, देख रहा हूँ घटा रहा हूँ, ठीक है। अच्छा अच्छा, एक कस्टमर जिसकी आईडी वन है ना उसमें से सौ रुपए घटा रहा हूँ, और दूसरा कस्टमर जिसकी आईडी टू है उसमें इंक्रीमेंट कर रहा हूँ, देख रहे हो, दो ऑपरेशन हो रहे हैं, ठीक है, दो ऑपरेशन हो रहे हैं। फिर मैंने कमिट किया या फिर अबॉर्ट किया और फिर एंड कर दिया, ऐसे करते हैं। अब देखिएगा जैसे मान लीजिए दो हमारे ऑपरेशन हो रहे हैं, अगर मान लीजिए कोई यहाँ पे तो सिंपल से कुछ खास लिखा नहीं है, ठीक है, जैसे कि आप मान लीजिए जावा में कोड कर रहे हैं और मान लीजिए कुछ अपडेट कॉल चला रहे हैं, उसमें एक्सेप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे ट्राई कैच लगा सकते हैं और कैच में आप अबॉर्ट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, नहीं तो आप कमिट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। समझ रहे हैं बात? अबॉर्ट हो जाएगा तो क्या कुछ भी नहीं है भाई, हवा में सब, अभी तो हवा में हो रहा है सब कि क्या सौ रुपए में सौ रुपए कट गए, सौ रुपए बढ़ गए, हवा में, जब तक आप कमिट नहीं करेंगे सब हवा में, ठीक है। और फिर सेशन एंड कर दीजिए। तो एक काम करते हैं, मोंगो शेल खोल लेते हैं, ठीक है। टर्मिनल खोल लीजिएगा, चार पांच टर्मिनल खोल लिए मैंने, ठीक है। ये कमांड्स लास्ट वीडियो में चलाई थी, सत्ताईस जीरो अट्ठारह वाला पोर्ट हम चला रहे हैं, रेप्लिका सेट दिया है आर एस वन, ठीक है, चल गया ये। अब चलाते हैं दूसरा नोड सत्ताईस जीरो उन्नीस, ठीक है, यहाँ पर दिया डी बी टू, ठीक है, एंटर किया। सेम कमांड्स हमने चलाई थी पिछली वीडियो में रेप्लिकेशन वाली में। फिर चलाते हैं सत्ताईस जीरो बीस, डी बी थ्री और आर एस वन, ठीक है, ठीक है भाई, तीसरा भी चल गया है, बहुत अच्छी बात है। अब फोर्थ टर्मिनल पर हम चलाते हैं मोंगो शेल, ठीक है, और सत्ताईस जीरो अट्ठारह पोर्ट से हम कनेक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है आर एस वन सेकेंडरी। एक और टर्मिनल खोल लेते हैं, एक और टर्मिनल, है ना। तो हमने टोटल तीन टर्मिनल खोले थे नोड स्टार्ट करने के लिए, और अब तीन खोल लिए हैं मोंगो शेल खोलने के लिए। ये वाला सत्ताईस जीरो उन्नीस से कनेक्ट करेगा। यहाँ पे भी आ गया है R S one primary node, ठीक है, प्राइमरी नोड है सत्ताईस जीरो उन्नीस वाला, ठीक है। मोंगो हाइफन हाइफन पोर्ट सत्ताईस जीरो बीस से भी कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, ये भी सेकेंडरी है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक हमारा प्राइमरी हो गया है एंड दो हमारे सेकेंडरी हो गए हैं। प्राइमरी पर जाते हैं, ठीक है भाई, और ये कमांड्स लिखना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले शो कलेक्शंस कर लेते हैं। एम्प्लॉइज है, एक काम करते हैं, एक बैंक नामक कलेक्शन क्रिएट कर लेते हैं, यूज बैंक डी बी। अब इसमें कस्ट नाम का cust C U S T cust नाम का कलेक्शन क्रिएट कर लेते हैं, इंसर्ट वन, ठीक है, इंसर्ट वन, जिसमें मैं आईडी दूंगा क्या, जीरो, पहले कस्टमर का नाम दे दिया मैंने क्या, राम, और बैलेंस बी एल कितना दे दिया, पाँच सौ, ठीक है। एक और कस्टमर ऐड कर लेते हैं जिसकी आईडी वन है, जिसका नाम है क्या, बॉब, या फिर बोल देते हैं नाम इसका अक्षित है, ठीक है, और उसके पास क्या है बैलेंस, जीरो। अच्छा, डुप्लीकेट की कह रहा है, तो हमने देख देखना पड़ेगा एक बार, D B dot cust dot find करके। अच्छा, पहले से पड़ा हुआ है भाई, राम श्याम तो पहले से पड़े हुए हैं, तो एक काम कर देते हैं, इस वाले राम को डिलीट कर देते हैं। D B dot cust dot delete one, कौन से वाले को, आईडी जीरो वाले को डिलीट कर देते हैं, डिलीट, डिलीट हो गया, ठीक है भाई। दो कस्टमर हैं राम और श्याम, बहुत अच्छी बात है, राम के पास सौ रुपये, श्याम के पास जीरो रुपये। आप देखेगा अगर मान लीजिए मैं ऐसी ऐसी हवा में मैंने कर दिया D B dot cust dot update one I D zero I D one, ठीक है, इंक्रीमेंट ऑपरेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। इंक्रीमेंट, क्या इंक्रीमेंट करना है, बैलेंस इंक्रीमेंट करना है, डिक्रीमेंट करना है, कितना, माइनस सौ। अगर मान लीजिए मैं चला देता हूँ ये कमांड तो क्या होगा, चल जाएगी भाई, है इसमें क्या नया, सौ चलाया मैंने देखो, ठीक है, और फाइंड किया, चार सौ रुपये हो गए। ये तो एक इंडिपेंडेंट क्या है, ऑपरेशन है, इसका कोई लेना देना ही नहीं है श्याम से। अब मान लो कुछ हो भी गया, मान लो अब सर्वर बंद भी पड़ गया मेरा, तो क्या रोल बैक करूंगा, कुछ भी नहीं, ठीक है। इसके लिए पहले इसको रोल बैक कर देते हैं, बैलेंस को मैंने बढ़ा दिया है, ये तो रोल बैक मतलब रिवर्ट कर देते हैं, ठीक है, ये तो मैनुअली बढ़ा रहा हूँ मैं सौ रुपए, ठीक है। अच्छा, तो ये हमने देख लिया कि अगर मैं ऐसे ही अपडेट वन चला देता हूँ तो उसको रोल बैक नहीं किया सकता, ठीक है, ऑटोमेटिकली ऑब्वियसली। तो इसके लिए आया सेशन। सेशन मान लीजिए एक टाइम फ्रेम मान लीजिए कि भाई इस दौरान ये एक सेशन चल रहा है हमारा, इस दौरान कितने ट्रांजैक्शन हुए थे। ऐसे ये एक तरीका है याद रखने का कि भाई इस सेशन में दस ट्रांजैक्शन हुए हैं, याद रखेगा MongoDB. अब तो भूल गया, राम के सौ रुपए घटाए थे वो भूल गया कितने घटाए थे, वो तो मुझे याद है बस, इसको थोड़ी याद है। सेशन एक तरीका है कि एक नया सेशन क्रिएट करते हैं, ठीक है, इस सेशन के दौरान ये करेंगे, ठीक है, ये टर्मिनोलॉजीज इससे याद रहते हैं मोंगो को कि हाँ भाई कुछ ट्रांजैक्शन हो रहे हैं इस दौरान, ठीक है। तो वो हम D B dot get mongo dot start session, इससे एक सेशन ऑब्जेक्ट मिलेगा। इससे क्या मिल रहा है, सेशन ऑब्जेक्ट मिल रहा है। D B dot get mongo dot start session. D B dot get mongo से क्या होता है, करंट कनेक्शन की इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। एंटर किया, फिर स्टार्ट करते हैं transaction, session dot start transaction, session dot start transaction, ठीक है। फिर क्या करना है आपको, आपको देखिए ऐसे ही करना है। सेशन से आप मांगिए डेटाबेस का एक्सेस, कैसे, गेट डेटाबेस, और यहाँ पे नाम देना पड़ेगा डेटाबेस का बैंक, ठीक है, डेटाबेस मिल गया है। फिर आपको चाहिए कास्ट, इसको डाल देते हैं वार कास्ट कलेक्शन नाम, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब डायरेक्ट नहीं ले सकते, डायरेक्ट लोगे तो ऐसे ही कमिट कर देगा, ठीक है। हमें करना है, हमें सेशन के अंदर खेलना है, ठीक है। अच्छा, अब कास्ट कलेक्शन हमारे पास है, कास्ट कलेक्शन, इसमें हम अपडेट वन चलाएंगे, अपडेट वन, ठीक है। आईडी हमने दी क्या, वन, राम है बंदा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और इंक्रीमेंट ऑपरेटर, ठीक है, बैलेंस हमने माइनस कर दिया सौ, ठीक है, चलिए अच्छा, ठीक है। अब मान लीजिए आप क्या करने जा रहे थे, आप मान लीजिए आईडी टू पर इंक्रीमेंट करने जा रहे थे, ठीक है, आप क्या करने जा रहे थे, इंक्रीमेंट करने जा रहे थे, कुछ एरर आ गई, इंक्रीमेंट नहीं हुए शाम के पैसे, तो क्या होगा, ठीक है, तो क्या करेंगे हम, अबॉर्ट कर देंगे, सेशन डॉट अबॉर्ट ट्रांजैक्शन, ठीक है, अबॉर्ट कर दिया आपने। फिर क्या किया आपने, सेशन एंड कर दिया, ठीक है। अब देखिए D B dot cust dot find किया, राम के पैसे पांच सौ ही हैं, श्याम के पैसे जीरो ही हैं, ठीक है। फिर से एक बार देखिएगा, सेशन डॉट स्टार्ट सेशन किया मैंने, वार कस्ट कलेक्शन में मैंने बैंक को पटक दिया, बैंक कस्टमर कलेक्शन को पटक दिया। फिर फिर मैं क्या कर रहा हूँ, फिर मैं माइनस कर रहा हूँ सौ रुपए राम से और ऐड कर रहा हूँ श्याम में, कोई दिक्कत नहीं हुई है इस बार। तो मैं क्या करूंगा, सेशन डॉट कमिट ट्रांजैक्शन करूंगा, कमिट हो गया है, सेशन को एंड कर देते हैं, ठीक है। अब चेक करते हैं D B dot cust dot find, देखो राम के बैलेंस हो गया है क्या, चार सौ रुपए, श्याम का सौ रुपए, ये है ट्रांजैक्शन, ठीक है। हाँ भाई, अगर हम देखें D B dot cust dot find करके उसमें बाकी के सेकेंडरी नोड में यूज बैंक किया, D B dot cust dot find करते हैं, क्या बोल रहा है ये, स्लेव ओके फॉल्स है, यानी कि सेकेंडरी नोड जो है वो रीड नहीं कर पा रहा है। क्या राइट्स दे देते हैं उसको भाई बेचारे को। तो एडमिन पे जाते हैं, use admin, D B dot get mongo dot set secondary okay लिखते हैं, ठीक है। अब चलाते हैं use bank and use customer dot find, देख रहे हो रेप्लिकेट भी हो गया डेटा। राम के पास चार सौ रुपए, श्याम के पास सौ रुपए, ठीक है। प्राइमरी से हमने चेंज किया था, प्राइमरी पर हमने ट्रांजैक्शन चलाया था, और कस्टमर कलेक्शन हमें हमने चेंज किया था प्राइमरी से और रेप्लिकेट हो गया है सेकेंडरी पर भी, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने ट्रांजैक्शन पढ़ा इन MongoDB.